हेलो बच्चों, welcome in my YouTube channel. आज मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो आपको प्रैक्टिकल में पूछी ही जाएंगी, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ है कि lens क्या चीज़ होती है, lens को कैसे आप आइडेंटिफाई करोगे
कि आपके पास जो एक ग्लास है वो lens है या फिर मिरर। चलिए बच्चों, अब हम इन सभी क्वेश्चंस के आंसर को जानते हैं। बच्चों,
lens की पहचान क्या होती है कि lens में लाइट एक तरफ से इंसिडेंट होगी, इधर से आप इंसिडेंट करोगे तो इधर से वो बाहर निकल जाएगी, ठीक है। ये है बच्चों मिरर, ठीक है। मिरर में क्या होगा, जब आप लाइट इंसिडेंट करोगे इसके ऊपर तो लाइट दूसरी तरफ से बाहर नहीं निकलेगी, बल्कि यहाँ पर लाइट पड़ने के बाद इस ग्लास से रिफ्लेक्ट हो जाएगी, ठीक है। तो ये क्या है, ये कैसा ग्लास है, इस ग्लास को बोलेंगे मिरर। तो ये होता है बच्चों basic difference between lens and mirror, ठीक है। अब lens जो होते हैं बच्चों वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है Convex lens और दूसरा होता है concave lens, ठीक है। आप अपनी प्रैक्टिकल लैब में जाओगे तो आपको दोनों lens ऐसे ही दिखेंगे। Convex lens भी आपको ऐसा ही दिखेगा, गोल गोल होगा, रिंग शेप में होगा, और concave lens भी आपको ऐसे ही दिखेगा। अब इसको आइडेंटिफाई कैसे करेंगे कि कौन सा हमारा Convex lens है, कौन सा हमारा concave lens है, ठीक है। तो इसको पहचान करने के कुछ तरीके हैं, वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, जिससे आप पहचान जाओगे ये Convex lens है और ये concave lens है। तो देखिए, पहला तरीका तो ये है कि जो Convex lens होता है वो आपका जो किनारे होते हैं, ठीक है, ये किनारे का जो पार्ट है यहाँ पर ये बहुत ही पतला होता है, ठीक है, और ये बीच में बहुत मोटा होता है, ठीक है, बीच में थिक होता है। अब बात करते हैं concave lens की बच्चों। Concave lens में क्या होता है, concave lens हमारा जो होता है बीच में से पतला होता है, बीच में थिन होता है, इस जगह पर थिन होगा, और जो साइड्स होंगे, ये जो किनारे हैं, ठीक है, ये किनारे हैं, यहाँ पर ये थिक होगा, यहाँ पर ये मोटा होगा, ठीक, ये देखिएगा ये यहाँ पर मोटा होगा। ये concave lens की पहचान होती है।
अब आप बच्चों दोनों लेंसेज को कंपेयर करके ये पहचान सकते हो कि कौन सा lens Convex lens है और कौन सा concave lens है। ओके,
इसके अलावा एक तरीका और है जिसके थ्रू आप पता कर सकते हो कि कौन सा lens Convex lens है और कौन सा lens concave lens है, ठीक है। अब चलिए उस पर बात करते हैं। Convex lens से किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर हम देखेंगे तो वो हमें अपने साइज से बड़ा दिखाई पड़ेगा, और concave lens से अगर हम किसी ऑब्जेक्ट को देखेंगे तो वो अपने साइज से छोटा दिखाई पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप Convex lens और concave lens को आइडेंटिफाई कर सकते हो, ठीक है। Thank you.